जी हाँ दोस्तों, आज की रेसिपी मैं नहीं रोहित बनाएगा। सर्दियों के मौसम में मटर बहुत अच्छी मिलती है, तो मम्मी को मन था आज मटर की एक सब्ज़ी खाने का, जो कि आलू मटर की सब्ज़ी से बिल्कुल डिफरेंट है और उसको बनाने का तरीका भी बहुत अलग है। तो ये रेसिपी हम बनाएंगे। ये तकरीबन मैंने 1.5 किलो मटर मंगवाई थी, छीलने के बाद 1 किलो है। मटर को छील कर सबसे पहले पीस लेना है, लेकिन हमें इसका एकदम बारीक पेस्ट नहीं बनाना है, हमें इस तरीके से उसे दरदरा सा पीसना है। फिर एक जार में हरी मिर्च, लहसुन हमको थोड़ा ज़्यादा रखना है, थोड़ी सी अदरक,
अदरक को गैस छील के डालें क्योंकि इसका छिलका मुंह में आता है ना तो बहुत बेकार लगता है।
धनिया लेंगे और उसको भी डालेंगे हम जार में। जिस तरीके से धनिया पकड़ी है ना और ये डब्बा पकड़ा है, इतना कस के पकड़ा है जैसे इसके बिना तो मतलब पिसना ही नहीं था। धनिया, मिर्ची, लहसुन, अदरक, इसका एकदम बारीक पेस्ट बनाना है।
उस तरीके से नहीं, इस तरीके से हम लोग
अब आलू को फ्रेंच फ्राइज या वेजेस के स्टाइल में काट लीजिए। और खाना जब जल्दी बनाना हो ना तो हम लोग एक नहीं दो दो कढ़ाइयाँ इस्तेमाल करते हैं।
खाना जल्दी बनाना होता है ना तो एक नहीं दो कढ़ाई चला लेते हैं, है ना।
तेरा नहीं आ रहा है अब बोल।
एक कढ़ाई इधर एक कढ़ाई उधर, जल्दी खाना बनाना रहता है तो।
आप लोग सोच रहे होंगे कि ये खाना छोड़ के फ़ोन पे किससे लगा हुआ है, तो एक्चुअली ये भूल गया है कि अब ये सब्ज़ी बनानी कैसे है, तो ये मम्मी को फ़ोन लगा रहा है और पूछेगा कि मसाले कब कौन से कैसे डालने हैं।
मम्मी कहाँ है? मम्मी
तो ये मम्मी और रोहित की बातचीत को मैं फास्ट फॉरवर्ड कर रही हूँ, क्योंकि अगर वो आप लोगों ने सुन ली तो मेरा वीडियो कौन देखेगा? कोई नहीं देखेगा भाई, सबको रेसिपी से मतलब होता है।
अभी मैं टमाटर काट रहा था ना,
लड्डू खाएगा?
लड्डू खा लेंगे।
मेवे का लड्डू है, मेवे का पीस के बना है घर का।
हाँ खा लेंगे लड्डू।
ठीक है, भेजूंगी अभी।
ठीक है मम्मी।
ठीक ठीक।
तो चलिए रेसिपी देखिए। आलू को एक कढ़ाई में फ्राई कर लीजिए अच्छे से और दूसरी कढ़ाई में थोड़े तेल में डालेंगे हम थोड़ा सा हींग। हींग का तड़का मारने के बाद इसमें हम डालेंगे पिसी हुई मटर। आप चाहें तो तेल की जगह घी का इस्तेमाल कर सकते हैं और घी में ये भुनी हुई मटर मतलब कहर है कहर। ये टक टक करना भी ना भूलें आप।
तो चलिए अब मैं दिखाती हूँ आप लोग को कि हम हमारे औजार और हथियार कहाँ रखते हैं। तो यहाँ पे रखते हैं हम।
अब हम इसको चलाएंगे। ये कढ़ाई मेरा गर्म हो गया, मैं थोड़ा कपड़ा पकड़ लेता हूँ।
मेरा किचन बहुत ही छोटा सा है, इसमें दो लोग तो काम कर ही नहीं सकते और बहुत फैल जाता है जब हम काम करते हैं। मटर को बहुत अच्छे से भूनना है, तब तक भूनना है जब तक कि मटर इस तरीके से थोड़ी सूखी सूखी ना लगे। इसका पानी पूरा सूख जाना चाहिए। और अब इसमें डाल दीजिए धनिया वाला पेस्ट जो हमने तैयार किया था। वैसे मम्मी ने कहा था कि इसके बीचों बीच में डाल के बेटा, मटर के बीचों बीच में डाल के ढक देना, पर ये भूल गया है और ये इसे मिक्स कर रहा है। पर कोई बात नहीं, रिजल्ट तो ऑलमोस्ट आ जाएगा।
कैसे?
ढक के बोला है।
अब डालिए 1 चम्मच हल्दी, 1 चम्मच नमक, आधा चम्मच और डालिए मिर्ची। देखिएगा कितनी सारी डाली इसने। एक्चुअली मिर्ची नहीं डालनी थी क्योंकि मम्मी मिर्ची नहीं खाती हैं, तो आप लोग डाल लीजिएगा। और डालिए 1.5 चम्मच गरम मसाला और इसको अच्छे से मिक्स करके भून लीजिए। आप लोग रेड चिली डाल लीजिएगा, हमारी मम्मी की वजह से इसमें ग्रीन चिली और रेड चिली का इस्तेमाल बिल्कुल नहीं किया जा रहा है, because वो नहीं खा पाती हैं। अच्छे से भूनने के बाद इसमें डालेंगे पानी।
अब इसमें डलेगा पानी,
पानी आपको 1 लीटर लगेगा क्योंकि ये रोहित बना रहा है तो वो किश्तों में पानी डालेगा। थोड़ा डालेगा, मिलाएगा, फिर डालेगा, मिलाएगा, फिर डालेगा, मिलाएगा।
इसमें और पड़ेगा ना पानी,
नहीं यकीन आता है, देखिए यही करेगा ये।
इसमें पड़ेगा और पानी।
ये देखिए फिर से डाला, फिर मिलाएगा,
ये वाला होता तरीका। सेंटर में रख के गुच गुच कर।
फिर डालेगा, फिर मिलाएगा।
तो दोस्तों आप समझ गए होंगे कि मैंने अगर 1.5 किलो मटर ली थी तो वो छील के एक किलो हो गई थी। तो इसमें हमें कम से कम 1 लीटर पानी डालना है क्योंकि ये ग्रेवी बनती है। और जब हम इसमें आलू डालते हैं ना तो आलू पानी सूखता है, तो आप 1 लीटर पानी आराम से डाल सकते हैं। और बैकग्राउंड में टेडी कितना क्यूटली बैठा हुआ है शांति से। ये इतना क्यूट नहीं है, नॉटी है। तो सब्ज़ी की क्वांटिटी के हिसाब से नमक थोड़ा कम हो गया था, तो हम लोग ऊपर से थोड़ा नमक ऐड कर रहे हैं। तो अगर आप भी एक बार टेस्ट कर लीजिए, अगर लगे कि नमक कम है तो नमक डाल लें। और अब बारी आ गई है आलू डालने की, क्योंकि ग्रेवी ऑलमोस्ट रेडी है। अब हम आलू डाल के इसे 5 से 7 मिनट पकाएंगे और उसके बाद चूल्हा बंद कर देंगे। हमारी सब्ज़ी रेडी है। और इस सब्ज़ी का नाम है दोस्तों, इसको बोलते हैं UP में निमोना, matar ka nimona. दोस्तों आप लोगों को आलू और मटर की कसम, आप लोगों को मेरा चैनल सब्सक्राइब तो करना ही पड़ेगा, क्योंकि सब्सक्राइब नहीं करोगे तो मेरे क्यूट क्यूट वीडियोस देखोगे कैसे।
अरे <laughs> भाग गया।
तो सनी आ चुका है और सनी अब लेके जा रहा है मम्मी के लिए matar ka nimona. बहुत ही यम होती है सब्जी।
मैं मीडिया में तैयार हूँ,
सोशल मीडिया स्टार बनोगे?
हमेशा तैयार हुआ कहीं भी।
<laughs> ये सोशल मीडिया पे आने के लिए हमेशा तैयार है, कह रहा है।
कितना क्यूट है मेरा भाई।
चलो बाय बाय, ठंडी है, जल्दी घर जाओ।
Bye bye.
आप लोगों को भी बाय। एंड तक वीडियो देखिए guys.
ये उधर खड़ी है गाड़ी,
Watch time, watch time, watch time.
हमारी गड्डी।
सब्सक्राइब मैं कह रही हूँ, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, प्लीज़ प्लीज़।